हेलो एवरिवन वेल्कम बैक तो माई चानल सूपर टिप्स बाय यामी और आज के वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ एक लाइट पाटी मेकप जो कि मैंने अफॉर्डिबल प्रोड़क्स के साथ किया है और एक एक चीज समझा कर किया है तो अगर आप देखने मे सबसे पहले मेकप करने का स्टैप होता है अपने वा यह करे अब कि ऐसे पर यहांगे और์ परक्रिया आप तो यहां पर जैस्ख कररेक्टर करेद करीष नहां च्छों है एंगे जिस तो मैं आपकर नुझेर अलिडायगे हैनु प...? ठीक है अपने से एक शेड लाइटर कंसीलर मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ और जहां पर मैंने औरेंज कलर करेक्टर लगाया था सिर्फ वही वही पर उसको कवर करने के लिए मैं यहाँ पर यह वाला कंसीलर का यूज कर रही हूँ ठीक है और देखे बहुत ही कम-कम प्र अपने से एक टोन लाइटर और अब मैं क्या कर रहे हूं दो शेट को मिक्स करके मैंने अपना शेट कस्टमाइज कर लिया है इसी पैलेट में से और मैं अपने पूरे फेस पे हलका हलका लगाओंगी बिल्कुल हलका हलका जहां पर मुझे नीड लग रही है ठीक है अब इसी स अपने फेस पे उस पे बेस बनाना है ठीक है ताकि आप जो भी कलर अप डालोगे अपने फेस पे ब्लशर कॉंटोर तो वो उभर के दिखेंगे ठीक है तो इसलिए बहुत ही कम प्रोड़क्ट का मैंने यहां पर इस्तेमाल किया है इसलिए मैं फिंगर ब्रॉश यही चीज आप मौवी पंकी शेट लिया और इसको मैंने ऐस ब्लश यूज चीज पर इसी ब्लेंडर से मैं इसे बैन कर दिया और आप्परलोमी ब्लस पींगु अपनी प्लुश इसको अंपर से अलग से ब्लश इसी करें है क्या उ忘 aGI है और इसमें संग ही फेस पर ओना हूं तो इसको बहुत जादा oily भी नहीं है और बहुत जादा dry भी नहीं है तो बहुत ही हलका हलका मैं powder लगा रही हूँ क्योंकि अभी winters है summer होता तो मैं थोड़ा सा जादा powder लगाती है अगर मुझे oil निकलता तो ठीक है मैं सिवाना का ये trio palette है इसमें से मैंने matte contour लिया है और यहां पर मैं हलका हलका contouring करूंगी ठीक है बिलकुल हलका हलका करेंगे क्योंकि हम subtle makeup कर रहे हैं बहुत जादा sharp makeup हमें नहीं करना है इसलिए अब jaw line को थोड़ा सा कट करेंगे क्योंकि मेरी double chin है और nose पर भी मैं जरूर करती हूं क्योंकि मेरी nose अच्छी नहीं लगती मुझे ठीक है तो इसलिए इस तरीके से मैंने एक पतला brush लिया है angular brush है ये angular brush से अगर nose contour करोगे ना तो बहुत ही अच्छे से होती है तो हमेशा मैं छोटा brush ही यूज करती हूं अपनी nose को हलका सा sharp दिखाने के लिए आप ट्राय करके देखना नहीं तो अब मैंने fluffy brush लिया है और जो मैंने contouring line ड्रॉग इतना चोटी चोटी वह मैंने इसी से blend कर दिया तक कोई harsh line ना दिखने ठीक है मेकप में कभी भी harsh line नहीं दिखनी चाहिए अब थोड़ा हैर लाइन पर ज़रूर लगाले क्योंकि वाइट वाइट फांडेशन लग जाता है तो वह छुपाने के लिए हम थोड़ा सा ब्राउन पाउडर से चुप भी जाता है और अपका forehead भी थोड़ा सा छोटा दिखता जहां पर तुर लगा दखिवे कर दा के अपर ईसको कि दो और दता हुरहां एंग लिए अपर मैं इक यदोर्च पी इसकि रिया है उसकी इन जाया है और ऐसंड़ीटे ग्लाने के लिए वह रहा वी तलगे कि यहां इन और ऐस दोगी इस आरे प्रोड़ेत प्रोड़ेशन इसके बाद मैं जो आइब्रो का मेरा पीछे सेक्षन है यहां पर मैं डार पाउडर लगा रही हूँ और आइब्रो का जो आगे वाला सेक्षन है यहां पर हम इस पैलेट में से लाइटेस्ट कलर लगाएंगे और फिर उन दोनों को मर्च कर देंगे आपस में ब्लेंड कर दे पर पर आई शैडो के लिए मार्स की पालेट यूज curriculum ऐसे और यहां पर जोगे आई दों मैं आर्ट पाउडर के लिए यहां पर आई-पैस पर लीकी अगर बना गो अबिसके मैं नहीं करते हैं तो if पाउडर अगर बुने पिट magari कशना दो प्रॉडर की यहां करें इसके एजेस को ना कुछ अंदर की तरफ ब्लेंड करूंगी और बाहर वाले को बाहर की तरफ और उपर वाले को थोड़ा सा उपर की तरफ ब्लेंड करूंगी ठीक है यह शैंपेंग शेड है तो इसको मैंने लगाया हाफ लिड पे और इसी को मैंने अपने ब्राव बोन तक ले गई मैं इसे क्या होगा मुझे ब्राव बोन को हाइलाइट नहीं करना पड़ेगा ठीक है आप दूसरी आख पर देख लो दूसरी आख को पहने पहले फिंगर से ब अब दूसरे छोटे फ्लफी ब्रश के साथ मैं उसकी एजिस को ब्लेंड कर रही हूं ठीक है उसी डारेक्शन में जिस डारेक्शन में मैंने में कलर डिपोजट किया है तो इस तरीके से करोगे ना बहुत जल्दी हो जाएगा बहुत इजी हो जाएगा सेम वाला सेम शिमर लेके मैंने फिंगर से लगा लिया और इसी शेड को मैं अपने ब्राव बोन तक अपलाए कर लिया तो ब्राव बोन तक अगर वही शेड लगा होगे तो बड़ा ही सुन्दर और बिल्कु डिफरेंट लुक आता है आप करके देखना यह ट्राय ना अलग से आपको आपको इसा आता है बिल्कुल मर्ज होके बहुत सुन्दर लगता है यह ठीक है अब सेम डार्क वाइन शेड लेके जो हमने आउटर एरिया में लगाया था उसी को हम लोवर लैश लाइन में लगा लेंगे इसे से अपनेख़ को आप इसे सेच सेब्सक्राइब लिपि कर सकते हैं कोई भी कर सकते हैं अब क्या adv काजल लिख यह मने इस मैं रखर न सकान रखार तो इस विफ-चेर स्की यह ज़ित तो आपको और तो फोड़ा थोड़ा सा विंग निकालते हुए लगाना काजल तो जादा सुन्दर लगेगा हलका सा बिलकुछ छोटा सा विंग आप देखो मैंने किता छोटा सा विंग निकाले तो अब हम मैं यहां पर क्या करें हूँ वैटन वाइल का प्रीशियस पेटल शेड है यह हाइ यह शैंपेटल गोल्ड शेड और यह ऐसा शेड ना कि हर स्किन टोन पर मैच भी हो जाता है चाहे आप फेयर हो मीडियम हो चाहे आप डस्की हो सब पर सूट हो जाता है और मैं अपनी ब्राइडल पे तो बहुत यूज किया है मैंने यह पहले ना बहुत यूज किया और और अपने टिप लगा लो और अपनी चिन और अपने चीक बोन पर लगा लो ठीक है अब यह फर मैं ना शीर मस्कारा यूज कर करते हो यह मस्कारे के बारे मैं हमेशे पने अपने मेकप टूरयों में आपको बताती हूँ कि यह वाला अम्सकारा उन लोगों के लिए जो डे इसके बाद हम इंसाइट का लिप ग्लॉस यूज करेंगे आप चाहें तो मैट लिप्स्टिक के साथ भी इसको फिनिश कर सकते हैं आप लॉस मत यूज कीजिए लेकिन अभी जैसे विंटर्स हैं विंटर्स में अभी ग्लॉसी लिप्स काफी ट्रेंड में हैं तो अच्छा ल कोईली स्किन होगी तो वह बहुत जादा मेल्ट हो जाएगा तो पूरी लिप्स्टिक आपकी ब्लीड हो जाएगी ठीक है तो यह था हमारा फाइनल स्टेप महीं हाँ पर मेकप सेटिंग स्प्रेय नहीं यूज करेंगी मुझे कहीं नहीं जाना तो चलिए मिलते हैं अपने